Hello and a very good evening to all of you. I am Kinjal and welcome to Adda247. आप सभी को एक इम्पॉर्टेंट डिस्कशन के लिए यहाँ पे जो है बुलाया गया है। सबसे पहला हमारा जो पॉइंट है डिस्कशन का वो ये है कि अगर हमारे पास एक ही सिलेबस है और उससे रिलेटेड लगभग लगभग चालीस हजार वैकेंसीज आती हैं, तो क्या इस सिलेबस का एग्जैक्टली इस सिलेबस में क्या है और इस सिलेबस को कैसे अटेम्प्ट करना चाहिए, कितना समय बिताना चाहिए कौन से टॉपिक के लिए, कितना समय रिक्वायर्ड है और इस सिलेबस को अप्रोच करने की डिटेल्ड स्ट्रैटेजी क्या होनी चाहिए। तो ये चार पॉइंट्स के इर्द गिर्द जो है हम आज बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले ये जो 40,000 वैकेंसीज हैं ये कहाँ कहाँ पे आती है, साल में कितने बार आती है, क्या ऐसा तो नहीं कि एक साथ चालीस हजार आ जाती है, या कितने पॉसिबल एग्जाम्स आप देख सकते हैं एक साल के अंदर। तो देखिए ये जो आपकी वैकेंसी है ये लगभग आप देखेंगे कि मई, मार्च, अप्रैल के बाद कभी भी आप ये एग्जाम्स के जो है फेजेस स्टार्ट हो सकते हैं। और इसमें ये तीन चार जो है प्राइम आपके एग्जाम कंडक्टिंग, अ, जो है बैंक्स हैं, जैसे कि एसबीआई में दो तरीके से ये रिक्रूट करते हैं कि पीओ और क्लर्क, आईबीपीएस में भी पीओ क्लर्क, आरआरबी पीओ क्लर्क और सिमिलरली एलआई, एलआईसी में भी एलआईसी असिस्टेंट, एलआईसी एओ और आरबीआई में आरबीआई ग्रेड बी और आरबीआई असिस्टेंट। तो ये कुछ तरीके हैं जिन तरीकों से बैंकिंग एग्जाम में रिक्रूटमेंट किया जाता है। ये जो एग्जाम है इनके लेवल है और ये लेवल को समझना बहुत इंपॉर्टेंट है अगर आप सिलेबस में बेहतरीन तरीके से अप्रोच रखना चाहते हैं तो। जैसे पहली चीज जो है, जो क्लरिकल लेवल का आपका पेपर होता है वो कुछ ये सारे पेपर हैं, जैसे RRB clerk, IBPS clerk, SBI clerk और RBI assistant, LIC assistant, ESI, UDC या एनआईएसीएल असिस्टेंट। और सिमिलरली जो पीओ लेवल है उसमें आरआरबी पीओ है, ibps po है, SBI PO है, एलआईसी है, एनआईसीएल है। बट क्या हर साल ये सारे एग्जाम्स होते हैं? नहीं, ये छह जो एग्जाम्स हैं ये छह हर बार आपको देखने को मिलेंगे। जैसे आरआरबी क्लर्क, आईबीपीएस क्लर्क और एसबीआई क्लर्क, मतलब ये जो तीन एग्जाम्स हैं जो आपको क्लरिकल, फर्स्ट थ्री एग्जाम्स जो आपको क्लरिकल साइड पे दिख रहे हैं और फर्स्ट थ्री एग्जाम्स जो आपको पीलो, पीओ साइड पे दिख रहे हैं, ये तीनों आपके हर साल होते हैं। और ये सब कुछ मिला के ही लगभग लगभग आपके पास पच्चीस से तीस हजार की वैकेंसीज हो जाती है। अब जब इतनी वैकेंसी है, जैसे फॉर एग्जांपल अभी एसबीआई क्लर्क की तैयारी अगर आप कर रहे हैं तो आपको पता होगा आठ हजार, अ, सेवन हंड्रेड एंड सेवेंटी थ्री vacancies हैं उसमें। तो अकेले सिर्फ इस एग्जाम में आपने देखा आठ हजार वैकेंसीज है और आप उसी हिसाब से बाकी सबका भी अंदाजा लगा सकते हैं।
अब अगर हम एग्जाम के सिलेबस की बात करें तो ये चीज़ समझना बहुत ज़रूरी है कि अगर आप ऐसा करेंगे कि एसबीआई क्लर्क का जब नोटिफिकेशन आया तब पढ़ना चालू कर रहे हैं, या आरआरबी क्लर्क का नोटिफिकेशन आया तब पढ़ना चालू कर रहे हैं, तो आप अपने आप को एक ऐसी सिचुएशन में डाल रहे हैं जहां पे आपका सिलेक्शन जो है फिफ्टी फिफ्टी के ही चांसेस जो है रह जाते हैं। पर अगर आप अपने आप को पहले से तैयार रखेंगे, अगर आप समझते हैं कि आने वाले टाइम में जब आरआरबी क्लर्क आएगा, जब आरआरबी पीओ आएगा, उसके बाद IBPS clerk, IBPS PO followed by SBI, RBI, तो आप जब अपने आप को इस तरीके से तैयार रखेंगे तो आप बहुत बेहतर तरीके से आगे बढ़ पाएंगे। अब जितने भी एग्जाम्स हैं उन सब में आपको ये कुछ चीज़ें हैं जिनके साथ डील करना पड़ता है। जैसे क्वांट, रीजनिंग, इंग्लिश सब जगह है, बिल्कुल बेसिक है, आपने पढ़ना ही पढ़ना है। क्वांट, रीजनिंग, इंग्लिश के बिना आपका काम नहीं हो सकता है। सिमिलरली जब आप मेंस में जाते हैं तो जनरल अवेयरनेस आ जाता है और पीओ लेवल एग्जाम्स में आपको डिस्क्रिप्टिव राइटिंग का भी हिस्सा एक मेजर देखने को मिलता है। इसके अलावा कंप्यूटर एप्टीट्यूड कुछ कुछ एग्जाम्स का हिस्सा होता है। अब अगर आ, मैं आपको सीधा सीधा कोई वेबसाइट दिखा दूं कि अरे ये देखिए ये सिलेबस है, ऐसे करना है, ऐसे करना है, तो आप शायद नहीं समझेंगे। और इसीलिए मैंने जो अप्रोच रखा है वो अपना ऐसा रखा है कि आप एक होलिस्टिक तरीके से तैयारी कर सके। आपके पास बहुत सारे क्वेश्चंस हो प्रैक्टिस करने के लिए और आपको एग्जैक्टली पता हो कि सिलेबस की अंडरस्टैंडिंग क्या होगी। तो हम स्टार्ट करेंगे रीजनिंग के साथ। अब रीजनिंग में ये वाला जो हिस्सा है जो आपको राइट हैंड साइड पे दिख रहा होगा, तो ये वाला जो हिस्सा है ये आप समझ सकते हैं ये प्रीलिम्स एग्जामिनेशन का है और ये वाला जो हिस्सा है ये मेंस एग्जामिनेशन का है। आपके रीजनिंग के प्री के एग्जामिनेशन में अगर आप देखेंगे चैप्टर वन टू चैप्टर सिक्स जो है ये जो है प्रीलिम्स का फोर्टी परसेंट आपका पेपर होता है। इसको अपन मिसलेनियस बोलते हैं। चालीस प्रतिशत आपका पेपर यहीं से आता है। बचा जो सिक्सटी परसेंट है वो आता है सिटिंग अरेंजमेंट और पजल से, ये सिक्सटी परसेंट आपका पेपर आता है। और फिर ये रैंकिंग एंड अल्फाबेट कभी कभी आपको देखने को मिलेगा। अब जैसे ही आप प्री से मेंस में मूव करते हैं तो ये जो नौ चैप्टर हैं उसमें आप देखेंगे यहां तक कि तो सब कुछ सही दिख रहा है, but data sufficiency, machine learning and logical reasoning, ये तीन ऐसे चैप्टर्स हैं, ये तीन ऐसे बेसिकली चीजें हैं जो आप समझ लीजिए ये सिर्फ और सिर्फ मेंस का ही सिलेबस है। This is not a part of prelims examination, ये मेंस का जो है सिलेबस है। जब आप रीजनिंग पढ़ रहे हैं तो अपने आप को सबसे पहले बहुत मजबूत करिए यहाँ पे, ताकि आप बहुत सारे नंबर जुगाड़ पाए यहाँ से। एक बार आपने नंबर जुगाड़ने को समझ लिया, उसके बाद आप ये यहाँ पे भी साइमल्टेनियसली मेहनत कर सकते हैं कि ये भी कर रहे हैं, ये भी कर रहे हैं। एक बार आप यहाँ पे अच्छे हो गए, आपको सीधा यहाँ पे मूव कर लेना चाहिए ये मेंस के सिलेबस के तरफ। अब मेंस की अगर हमारी बात हो गई अगर मेंस की हमारी बात हो गई है तो आगे चलते हैं क्वांट के बारे में। रीजनिंग का मैंने आपको बता दिया आपका सिलेबस कैसा होता है और आपके सिलेबस में कौन से कौन से एरियाज हैं जो आपके प्री स्पेसिफिक है, कौन से कौन से एरियाज हैं जो आपके मेन से स्पेसिफिक है, आपको स्टार्ट कैसे करना है, स्ट्रैटेजी हम लास्ट में एक और बार डिस्कस जरूर करेंगे। अब अगर क्वांट की बात करें तो क्वांट को आप तीन पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं। पहला है आपका स्पीड मैथ्स, दूसरा है आपका अरिथमेटिक और तीसरा है आपका डीआई और डीएस, डेटा इंटरप्रिटेशन और डेटा सफिशिएंसी। क्वांट की अगर हम बात करें तो स्पीड मैथ जो है वो आ, पहली तो वही होती है कि आपको कैलकुलेशन अच्छे से करना आना चाहिए, प्लस माइनस मल्टीप्लाई डिवाइड आना चाहिए। और उसके लिए बहुत सारे टीचर्स जो हैं स्टार्टिंग में सजेस्ट करते हैं कि एक हफ्ता जो है आप अपना डेडिकेटेड करें कि नहीं मैं मुझे एक हफ्ते तक के सिर्फ और सिर्फ अपना कैलकुलेशन बेहतर करना है, मेरा कैलकुलेशन बिल्कुल इतना तगड़ा होना चाहिए कि मैं विदाउट पेन एंड पेपर अपने माइंड में सारा बड़े बड़े डिजिट्स का plus minus multiply divide cube square root ये सब कुछ कर सकूं। अब इसके लिए आपको टेबल पता होने चाहिए थर्टी तक के, आपको स्क्वायर की टेबल पता होनी चाहिए ट्वेंटी तक के। क्यूब रूट का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं है बैंकिंग एग्जाम में, बट फिर भी आप वन से लेके ट्वेंटी तक के क्यूब जो है लर्न कर सकते हैं। और similarly last but not the least आपको परसेंटेज टू फ्रैक्शन कन्वर्जन का जो टेबल होता है, जो चार्ट होता है, वो पता होना चाहिए। जैसे अगर मैं आपसे पूछूं वन बाय थर्ड क्या होता है तो आपके बिल्कुल जबान पे होना चाहिए thirty three point three three percent. आप ये नहीं कर सकते कि अरे करके देख रहे हैं one by three into hundred, ये आप नहीं कर सकते। तो पहला एक हफ्ता तो आपको क्वांट में रगड़ देना है अपने आप को कैलकुलेशन सीखने में। आप बिल्कुल लंबे टाइम के लिए जा रहे हैं, आपके बैंकिंग एग्जाम्स में अभी थोड़ा टाइम है, तो कैलकुलेशन सीख लो। दूसरी चीज, यही कैलकुलेशन को आपको प्रूफ करना होता है in the form of these four chapters, simplification, approximation, series और क्वाड्रेटिक इक्वेशन का जो मेन आपका मजबूत आपका जो फाउंडेशन है वो कैलकुलेशन ट्रिक्स ही है। एक बार आपने ये बहुत अच्छे से कर लिया, इसका मतलब आपने अपने क्वांट के प्रीलिम्स के एग्जाम में 10 से 15 नंबर के बीच में कुछ तो भी आपने अपना स्ट्रेंथ जो है पकड़ लिया है। कुछ कुछ एग्जाम्स में 10-12 नंबर का पी की पूछी जाती है, कभी-कभी जब आरआरबी क्लर्क वगैरह का प्री देखेंगे तो देखेंगे 15 क्वेश्चन सीधे सीधे सिर्फ यहीं से पूछे जाते हैं। बट जैसे ही आप सीधा सीधा जैसे ही आपने प्री से आप जंप कर लिए यहाँ पे, आप जैसे ही प्री से मेंस में आने लगे तो आपको पता चलेगा कि अब इस वाले पोर्शन का इंपॉर्टेंस जो है बहुत कम हो चुका है। बट याद रखिएगा वो इंपॉर्टेंस कम नहीं हुआ है because it remains the foundation, उसके बिना आप कुछ नहीं करते मैथ्स में। बट एक बार आपका ये वाला पोर्शन स्ट्रांग हो जाए आपको तुरंत यहाँ पे मूव करना चाहिए। और यहाँ पे ये जो पहले दो चैप्टर है, रेशियो एंड प्रोपोर्शन और परसेंटेज, ये दोनों को इतना ही इंपॉर्टेंस देंगे जितना इंपॉर्टेंस आप ये सारे सब, आ, इनको चैप्टर्स को दे रहे हैं, क्योंकि ये दोनों जो है ये इनकी डिपेंडेंसी है, आप डिपेंडेंट रहेंगे इन दोनों चैप्टर्स पे to solve the remaining the rest of these chapters. कि आप प्रॉफिट एंड लॉस में लगाएंगे परसेंटेज, एसआईसीआई में लगाएंगे रेशियो प्रपोर्शन, एवरेज को सॉल्व करने के लिए रेशियो की बहुत बेसिक रिक्वायरमेंट होती है, age, mixture alligation, time and work. एक बार आप यहाँ तक के कंप्लीट कर लेते हैं, उसके बाद आपको जान के बड़ी हैरानी होगी कि जब पीओ मेंस का पेपर होता है तो जनरली उनको सीधा-सीधा जो है डीआई और डीएस का इंपॉर्टेंस वहां पे बहुत ज्यादा बढ़ जाता है। और डेटा सफिशिएंसी कुछ नहीं है, आपको बेसिकली डेटा दिया होगा, आपको बताना होगा कि यहाँ पे क्या इनसफिशिएंट पार्ट है, आपको उसको कंप्लीट करना होगा। So the idea is that you really need to be good in all these chapters. आप यहाँ पे ये एट्थ चैप्टर तक के आप कंप्लीट करने, टाइम एंड वर्क ही कर ले, उसके बाद आप आराम से जो है डीआई सॉल्व करना स्टार्ट कर सकते हैं। और आप डीआई को जब सॉल्व करना स्टार्ट करें तो साथ में ही ये सारे चैप्टर्स को भी कर लें, ठीक है। पहली चीज I hope आपको समझ में आ गई होगी, है ना। तो क्वांट का ये हो गया। और क्वांट में भी सिमिलरली जैसे रीजनिंग में आपको मैंने बताया कि रीजनिंग में जब सिटिंग अरेंजमेंट पूछा जाता है प्री में तो वेरिएबल्स बहुत ज्यादा नहीं दिखते हैं, बट अगर मेंस में पूछा जाएगा तो बहुत वेरिएबल दिखेंगे। सिमिलरली क्वांट में भी सवाल थोड़े कम कॉम्प्लिकेटेड होते हैं प्री में, मेंस में उतने ही कॉम्प्लिकेटेड होते हैं। हिस्ट्री रही है, द लेजेंड हैज it कि, अ, कभी-कभी जो है दो-दो नंबर और चार-चार नंबर भी मेंस का कट ऑफ बनी है। तो अगर आपकी क्वांट वीक है तो परेशान मत होइए, ये वाले सेक्शन को अच्छा करिए, ये वाला सेक्शन जैसे ही अच्छा होगा आपका इंटरेस्ट डेवलप होगा, धीरे-धीरे ये सब कुछ हो जाएगा और आराम से आप जो है इसको कर गुजरेंगे। अब आगे चलते हैं हम हमारे तीसरे पार्ट के लिए। सो, ये मैंने आपको बता ही दिया, ये प्रीलिम्स का importance. Now your third and a very important portion of the examination which is your English section. तो I take care of the English, uh, subject here at Adda247. तो याद रखिएगा इंग्लिश को बहुत ही क्लीशे सी बात है कि तीन पार्ट में हम डिवाइड कर सकते हैं। एक ये होता है ग्रामर, कॉम्प्रिहेंशन और वोकैब। अगर हम पिछला कुछ तीन साल का अगर हम देखें, एनालिसिस करें, तो पूरा का पूरा जो एग्जाम है वो कॉम्प्रिहेंशन की तरफ बढ़ता हुआ दिख रहा है। And this is not just with banking examination, ये सिर्फ बैंकिंग एग्जामिनेशन का पार्ट नहीं है, ये पार्ट है उन तमाम एग्जामिनेशंस का बैंकिंग के अलावा भी। अगर आप देखेंगे तो आप कैट देख लें, जेट देख लें या क्लैट देख लें, आप कोई भी ऐसे जब बड़े-बड़े एग्जाम, आ, ये देख लें, आरबीआई ग्रेड भी देख लें, तो ये सारे एग्जाम्स जो हैं ये धीरे-धीरे कॉम्प्रिहेंशन की तरफ बढ़ रहे हैं।
तो यहाँ पे इंग्लिश में याद रखिएगा, पहले कुछ दिन आपको बिताने पड़ेंगे इन रीडिंग एंड वोकैबुलरी। मैं आपको कभी भी सजेशन नहीं दूंगी कि आप ग्रामर से स्टार्ट करें, और उसका मेरा बहुत ही जेन्युइन सा एक रीजन है, ये मैं आपसे पूछना चाहूंगी। जैसे हम बचपन में हिंदी पढ़ते थे, है ना, आप भी पढ़ते होंगे। तो जब हम हिंदी पढ़ रहे थे तो जब मैं क्लास वन में थी या मैं क्लास टू में थी, थ्री में थी, फोर्थ में थी, तब तक कि मैंने हिंदी व्याकरण पूरा पूरा पढ़ लिया था ऐसा तो बिल्कुल नहीं था कि मैंने संज्ञा सर्वनाम बेसिक बेसिक थोड़ा बहुत अगर पढ़ा भी होगा तो वो थर्ड फोर्थ के बाद ही पढ़ा होगा। बट पूरी पूरी जो ग्रामर है वो मैंने काफ़ी लेट में पढ़ी। एट्थ स्टैंडर्ड मुझे अच्छे से याद है जहाँ पे मुझे एक्चुअली पता चला कि सर्वनाम विशेषण ये सब क्या होता है। बट उसके पहले भी मैं हिंदी में बात कर सकती थी, मैं हिंदी के सवालों को देख सकती थी, हिंदी की कहानियाँ पढ़ती थी, हिंदी की कहानियों से रेफरेंस जो क्वेश्चंस हैं उन्हें सॉल्व करते थे कि दो गाय गाय थी, दो गाय आपस में क्या बातें कर रही थी। तो सिमिलरली एक लैंग्वेज को डील करने का सबसे अच्छा तरीका होता है कि लैंग्वेज की एक्सपेक्टेशंस को आप फुलफिल करें। लैंग्वेज और एग्जामिनेशन की एक्सपेक्टेशन अगर दोनों एक तरीके के जा रही है तो आप बहुत ही अच्छी सिचुएशन में हैं कि दोनों ही चीजें जो हैं कॉम्प्रीहेंशन की तरफ जा रही है। अब इसके लिए आपको दो तीन चीजें करनी पड़ेगी। जैसे सबसे पहले the first and foremost thing to do is कि आप जैसे ही तैयारी करना स्टार्ट करें, आप डेडिकेट कर दें हर दिन अपने आप को कि मैं एक आर्टिकल हर दिन पढ़ूंगा। ये आर्टिकल ज़रूरी नहीं है कि इकोनॉमी बेस्ड हो और कंट्री में क्या जीडीपी चल रही है उसका क्या इफेक्ट हो रहा है या एनपीए क्या होता है बैंकिंग अकाउंट्स में, ये सब पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। आप बेसिक चीज़ों से भी स्टार्ट कर सकते हैं। हमारा जैसे एक फाउंडेशन बैच है एम्बिशन नाम का, वहाँ पे हम, हम ये अभी पंद्रह दिसंबर से स्टार्ट कर रहे हैं बैच को। वहाँ पे हमने डिसाइड किया है कि हम हर दिन एक आर्टिकल देंगे और आपका ये जो बैच है ये बड़ा लंबा बैच होने वाला है। तो इस तरीके से आप हर दिन एक आर्टिकल लें, उसको पढ़ें और उसको समझने की कोशिश करें। आप दूसरी एक चीज जो स्टार्ट कर सकते हैं with English is that you can take note down all the important vocabulary words. आप इस तरीके से अपनी कोई नोटबुक ले लें और इस तरीके से आप अपनी वोकैबुलरी की लिस्ट हर दिन बनाएं। इससे ये होगा कि स्पेसिफिकली आपको कौन सी वोकैबुलरी वर्ड नहीं आता है आपको ये पता चलेगा। दूसरी चीज, तीसरी चीज टू स्टार्ट विथ, हमेशा जब आप इंग्लिश पढ़ना चालू करें तो जब आप रीडिंग करना स्टार्ट कर रहे हैं तो आप उस टाइम पे सीधा आरसी ना सॉल्व करें। आप ये कर सकते हैं कि आप मिसलेनियस टॉपिक से स्टार्ट करें। और इंग्लिश में ना एक बड़ी अच्छी सी चीज है कि एक ही टॉपिक के चार वेरिएशन बनते हैं। जैसे आप स्टार्ट कर सकते हैं फिलर्स से, है ना, आप स्टार्ट कर सकते हैं, तो आप फिलर से स्टार्ट करते हो तो single filler, double filler, multiple filler, filler with column based question, filler with parajumble, और फिर उसके तो ये मैंने फिलर को पांच पार्ट में डिवाइड किया, पर अगर आपने एक्चुअली ऐसे फिलर पढ़ लिया तो आप फिलर को ना ही सिर्फ प्री बट किसी भी किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के मेंस में भी सॉल्व कर पाएंगे। वैसे ही जब आप सेंटेंस रीअरेंजमेंट करें तो सिर्फ सेंटेंस रीअरेंजमेंट ना करें, उसमें वेरिएशन करें, कुछ ऐसे सेंटेंस रीअरेंजमेंट जो जो चार सेंटेंस के हो, फिर पांच सेंटेंस के रीअरेंजमेंट, फिर ऐसे सेंटेंस रीअरेंजमेंट जहां पे ऑप्शंस में थोड़ा खेला गया हो, फिर आप सेंटेंस रीअरेंजमेंट में जब तीन चार क्लासेस में तगड़े हो जाएं, फिर आप जाएं पैराजम्बल की तरफ। एक बार आपका फिलर्स अच्छे से हो गया, पैराजम्बल अच्छे से हो गया, तीसरी चीज पकड़े क्लोज टेस्ट, उसके बाद आप जाएं क्लोज टेस्ट में। तो आप ये जो स्किल है ना कि आप किस तरीके से ऑप्शंस को एलिमिनेट करोगे, आप किस तरीके से आंसर्स गेस भी कर सकते हो, या आप किस तरीके से फटाफट स्पीड के साथ ये सारे क्वेश्चंस को सॉल्व करोगे। देखो डे वन से स्पीड मेंटेन करना बहुत जरूरी है। आपको 20 मिनट का टाइम मिलता है और अगर अंग्रेजी कमजोर है तब तो डे वन से आपको काम का ही पढ़ना पड़ेगा। और इसीलिए मेरा आइडिया है कि आपको हमेशा हमेशा ही इस तरीके से स्टार्ट करना चाहिए कि आपने sentence rearrangement, fillers, parajumble, cloze test, column based question, word usage, para और ये sentence and connectors, phrase fillers, ये सब कुछ आपने पहले पढ़ लिया, पहले आपने फेज में ये सब कुछ पढ़ लिया। दूसरा, अब जब आप ये कर रहे हो, आप हर दिन का एक एक आर्टिकल तो पढ़ ही रहे हो। जब आप एक एक दिन का आर्टिकल पढ़ रहे हो तो आप सीधा सीधा फिर जंप कर सकते हो दूसरी चीज में, which is your reading comprehension. और जब आप आरसी पे आओ तो आरसी पे ऐसे मत आना। देखो ये वीडियो बड़ी लंबी होने वाली है, अंत तक के देखेंगे उन्हीं का ही फायदा होगा, क्योंकि ये है लंबी वीडियो। मैं मैं दस मिनट में कंप्लीट सिलेबस आपको नहीं बता सकती, that will be not fair to you as well. मैं अपने जॉब में तो फेयर नहीं हूँ, मैं आपके साथ भी फेयर नहीं हूँ, तो ये वीडियो लंबी ही बनेगी, याद रखिएगा। आरसी जब आप डील करें तो कितने टाइप के आरसी आपके बैंकिंग एग्जाम में आते हैं मैं आपको बता देती हूँ। फिक्शनल इस साल आईबीपीएस क्लर्क में एक दो बार देखा गया, बाकी majorly non fictional, economy based, environment and ecology, या फिर science and tech, research based, editorial based, ये सारे inference based RC, para completion. अब ये आरसी के क्वेश्चन टाइप्स भी हैं, जैसे direct question, indirect question, vocabulary based question, fillers आते हैं, कभी-कभी उसी में ग्रामर भी पूछ लेता है। और अभी-अभी एक बड़ा अच्छा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन देखा SBI PO में, जहां उन्होंने बोला फ्यूचर कोर्स ऑफ एक्शन बताओ, मतलब पैराग्राफ पढ़ लिया, बताओ आगे क्या-क्या हो सकता है। तो बड़ी प्यारी सी चीज है। हाँ, तो ये बहुत अच्छी तरीके से आप जो है नेक्स्ट अपने पार्ट टू में आरसी को कवर करें।
जब आप ये आरसी को कवर कर लें और इसको करें तो आरसी के बाद आप जो है ग्रामर पे फोकस करें। ग्रामर पे हमेशा स्टार्ट करेंगे पार्ट ऑफ स्पीच आइडेंटिफिकेशन से। अगर आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि नाउन क्या है, प्रोनाउन क्या है, एडजेक्टिव क्या है, एडवर्ब क्या है, आपको कभी दिक्कत होगी ही नहीं। अरे मैं खड़ी हूं यहीं, पांच नंबर की ग्रामर आई थी अभी SBI PO मेंस में भी, नहीं दिक्कत होगी बिल्कुल भी नहीं। बट ये अपना फाउंडेशन बहुत स्ट्रांग रखिएगा और उसके बाद इसी तरीके से प्रोसीड करना कि noun, pronoun, verb, adjective, adverb, फिर सब्जेक्ट वर्ब अग्रीमेंट हो गया, प्रीपोजिशन, कंजंक्शन, इंटरजेक्शन, और इन, इन सब के बीच में या फिर लास्ट में कहीं पे एक बार आप टेंसेस पढ़ लीजिएगा। बट याद रखिएगा अगर आपकी ग्रामर ऑलरेडी अच्छी नहीं है तो टेंस से स्टार्ट करना थोड़ा ट्रिकी हो सकता है। अब आते हैं, अच्छा जिस तरीके से हर टॉपिक को मेंस के तरीके से कैसे डील करना है ये तो बता दिया। जब फिलर्स पढ़ेंगे तो मेंस तक का पढ़ेंगे, सेंटेंस रीअरेंजमेंट पढ़ेंगे मेंस तक का पढ़ेंगे, स्टार्टर्स एंड कनेक्टर्स मेंस तक का पढ़ेंगे, कॉलम बेस्ड मेंस तक का पढ़ेंगे, और मेंस में कैसे सवाल आते हैं, मिक्स किए हुए सवाल आते हैं। ग्रामर की अगर हम बात करें तो दो तीन टाइप के सवाल बनते हैं। पहला होता है एरर फाइंडिंग, ये आप जनरली प्री के एग्जामिनेशन में देखेंगे, चाहे क्लर्क हो चाहे पीओ हो। दूसरा होता है आपको करेक्ट सेंटेंस को आइडेंटिफाई करना होता है। तीसरा होता है फ्रेज को रिप्लेस करना। चौथा होता है जो मेंस में आप देखेंगे कि पांच सेंटेंसेस दिए हैं, उसमें से कौन सा एक करेक्ट है या कौन सा एक इनकरेक्ट है, या फिर उसका पूरा पूरा एक टेबल बनता है कि फर्स्ट वाले में ये होगा, सेकंड वाले में ये होगा, थर्ड वाले में ये होगा। तो इस टाइप के आपके ग्रामर के सारे क्वेश्चंस बनते हैं। ठीक है, आगे चलते हैं। वोकैब के लिए मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया। अगर वोकैब में आपका इंटरेस्ट डेवलप नहीं हुआ है तो आप नॉर्मन लुइस जो बहुत बेहतरीन रूट वर्ड की बुक है, आप उससे स्टार्ट कर सकते हैं। अगर आप वो बुक से नहीं करना चाहते हैं तो वोकैब की एक वीडियो सीरीज है मेरी जिसमें सात वीडियोस हैं, टॉप थ्री थाउजेंड वोकैबुलरी वर्ड्स। आप इन वर्ड्स को रेफर कर सकते हो, इस सीरीज को रेफर कर सकते हो। अब बात करते हैं general awareness and current affairs की। मैंने ऐसे इसलिए लिखा है क्योंकि कई बार हम स्टैटिक वाले पोर्शन को इग्नोर कर देते हैं, तो बैंकिंग एग्जामिनेशन में स्टैटिक का तो अपना महत्व है ही, बट साथ ही करंट का थोड़ा ज़्यादा इंपॉर्टेंस है। और अगर कल को आप थोड़े और बड़े एग्जाम लिखने जाते हैं जो इन स्लाइड्स में इंक्लूडेड नहीं है जिनका सिलेबस, जैसे आरबीआई ग्रेड बी, सेबी या नाबार्ड, तो वहां पे आपका इन, इनका इंपॉर्टेंस और ज़्यादा बढ़ जाता है करंट अफेयर्स का। बट वो डिस्कशन हम कभी और करेंगे। फिलहाल के लिए आपको बता दें, आप पहले क्वांट रीजनिंग इंग्लिश से स्टार्ट करें। आपका जो भी एक्सपेक्टेड टाइम है पेपर का, जैसे मान लो आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि आपका, आप जो है अगली 2024 का पहला banking exam बिल्कुल फोड़ देंगे, तो जैसे मान लो अगर आप पहला banking exam जो है वो होगा in the month of अब मई है ना, तो मई में होगा तो आप लगभग लगभग जनवरी या फरवरी में पढ़ना स्टार्ट कर सकते हैं करंट अफेयर्स को। करंट अफेयर्स को पढ़ना मतलब एक्चुअली करंट अफेयर्स को पढ़ने का मतलब होता है कि आपको you have to develop a habit. अगर आप डेवलप कर पाते हैं हैबिट तो आप बहुत लंबा जाएंगे। सिमिलरली क्योंकि आप बैंकिंग एग्जाम के लिए पढ़ रहे हैं तो बहुत ज़रूरी है आपको बैंकिंग अवेयरनेस के बारे में पता हो, आपको फाइनेंशियल अवेयरनेस भी हो, आपको पता हो रेपो रेट क्या होता है, रेपो रेट कम हो रहा है तो इकोनॉमी क्या घट रही है या वैल्यू, रुपए की वैल्यू कम हो रही है, बढ़ रही है, ये आपको रिलेशनशिप पता होना चाहिए। बट ये सब धीरे धीरे डेवलप होगा। तो ये जो है ये टाइमलाइन को याद रखेंगे जिन्हों, जिनका भी टारगेट है कि आपको मई जून में पहला पेपर देना है। अब डिस्क्रिप्टिव राइटिंग कहने के लिए तो बड़ा आसान है ऐसे और लेटर लिखना, बट याद रखिएगा बिल्कुल गेम चेंजिंग होता है डिस्क्रिप्टिव राइटिंग। पचास नंबर की आती है SBI PO में, है ना, जो देश का सबसे ज्यादा कोवेटेड बैंकिंग एग्जामिनेशन है, जो कंज्यूमर सबसे बड़ी जो बैंक है कंज्यूमर के हिसाब से, उसका जो पेपर है उसमें डिस्क्रिप्टिव मेंस में पचास नंबर की आती है। तो वेटेज बहुत ज़्यादा है, और वेटेज अगर इतना ज़्यादा है तो आपको पता होना चाहिए कि इसके लिए स्किल सेट रिक्वायरमेंट की ज़रूरत है। आपके पास स्किल होना चाहिए कि आप किस तरीके से क्वेश्चन को समझ के उसका आंसर करेंगे, आपको आइडिया होना चाहिए कि इसका फॉर्मेट क्या है, not just letter but essay का भी। सिमिलरली कुछ और बैंकिंग एग्जाम्स हैं जो कभी-कभी बीच-बीच में आते रहते हैं, अगर हम उनकी बात करें तो वहाँ डिस्क्रिप्टिव में आपको प्रेसी राइटिंग और आरसी राइटिंग भी देखने को मिलता है। ये जो प्रेसी राइटिंग और आरसी राइटिंग है, हाँ, प्रेसी राइटिंग आरसी राइटिंग है, यहाँ पे आपको इन चारों पांचों चीजों में आपको टेक्निकल नॉलेज चाहिए और स्किल चाहिए, और आपके पास प्रैक्टिस होनी चाहिए, आपके पास कोई मेंटोर हो जो आपको बताए कि आप ये गलती कर रहे हो और ये आप सही लिख रहे हो, तो ये करना बहुत ही ज़रूरी है। अगर आपको ये सारी चीज़ें समझ में आ गई हैं और आप अभी भी परेशान हैं कि तैयारी कैसे शुरू करें, तो आपको मैं बता दूं, सबसे पहले जब अपन रीजनिंग की तैयारी कर रहे हैं तो सबसे पहले मिसलेनियस सीटिंग अरेंजमेंट से चालू करना है, आपको पहले भी बताया था, फिर से बता देते हैं। दूसरी चीज, जब आप मैथ्स कर रहे हैं तो आप स्पीड मैथ्स से चालू करें, कैलकुलेशन एंड स्पीड मैथ्स से आप चालू करें। पहले दो चैप्टर कर ले अरिथमेटिक के जो आपको दिखाए हुए थे, और उसके बाद आप डेटा इंटरप्रिटेशन और डेटा सफिशिएंसी कर सकते हैं। कट ऑफ जो है जो आपके दिमाग में होनी चाहिए, क्योंकि आप अगर तैयारी करना स्टार्ट करते हैं तो पहले एक महीने के बाद आप टेस्ट लिखना भी चालू कर देते हैं, तो कट ऑफ जो है आपका जो पहला टारगेट होना चाहिए कि लगभग इतने नंबर आ जाए मेरे। तो अगर पीओ Pre का आप पेपर दे रहे हैं, मॉक दे रहे हैं, तो मॉक में आपका टारगेट होना चाहिए 65 मार्क्स। अगर आप क्लर्क Pre का दे रहे हैं तो आपका टारगेट होना चाहिए 75 मार्क्स। ये पहला टारगेट है that you need to achieve.
तब तक की मेहनत करनी है जब तक कि पीओ के मॉक टेस्ट में कट ऑफ में 65 नहीं आ जाते, क्लर्क में जो है 75 नहीं आ जाते। मेंस का जो आपका स्कोर है वो अराउंड 100 नंबर का होना चाहिए और आप मेंस की इंग्लिश में टॉपिक वाइज तैयारी करेंगे। ऐसा नहीं होगा कि मेंस की अलग से नहीं, हम जो टॉपिक पढ़ रहे हैं उसको इतने अच्छे से पढ़ेंगे कि मेंस तक के कर सकते हैं, ऐसा इंग्लिश में पॉसिबल जरूर है। और आप डिस्क्रिप्टिव को लेके पहले से सिंसियर रहेंगे, ये नहीं करेंगे कि हम भाग गए, है ना, मैदान छोड़ के भाग गए। बहुत ही आसान है, बिल्कुल आसानी से हो जाती है, आप डील कर सकते हैं। तो इसको भी अभी से जो है तैयार कर लेंगे, ठीक है। अब आगे चलते हैं। ये जो आपकी बड़ी लंबी तैयारी है, आपका अगर सिलेबस इतना बड़ा है तो इसकी तैयारी में भी बहुत दिन आपको इन्वेस्ट करने पड़ेंगे। तो ये जो आप दिन इन्वेस्ट करते हैं, ये आप फाउंडेशन बैचेस के अगर थ्रू करें तो ये आपके पास सबसे अच्छा सोल्यूशन होगा। जैसे फॉर एग्जाम्पल अभी मेरा एम्बिशन इंग्लिश का बैच है जो फिफ्टींथ ऑफ दिसंबर से स्टार्ट होने वाला है, तो वहां पे मैंने पूरे 95 डेज 100 डेज का एक स्टडी प्लान बनाया है। स्टूडेंट को कुछ नहीं करना है, साढ़े बारह बजे आके वहां बैठ जाना है दो बजे तक के, और आप वहां पे आके बैठ जाइए और उसके बाद आपको सारे के आपको कहीं और कुछ और मेहनत करने की जरूरत नहीं है। आपको उसमें टॉपिक टेस्ट मिलेंगे, आपको हर दिन का एक आर्टिकल मिलेगा टू रीड, हर बार हर कुछ दिनों में आपकी वोकेबलरी की क्लासेस होंगी, डिस्क्रिप्टिव राइटिंग का सबमिशन, और रिगार्डलेस ऑफ द आइडिया कि आपका सिलेक्शन हुआ है या नहीं। अक्सर जब हम डिस्क्रिप्टिव राइटिंग का सबमिशन करते हैं तो ऐसे करते हैं कि प्री वाले बच्चों जिनका हो चुका है प्री उन्हीं को करवाते हैं, बट ऐसा इस बैच में नहीं होगा। आरसी मैंने जितने टाइप्स के आपको बताए उससे ज्यादा टाइप्स के आरसी हम सॉल्व करने वाले हैं। तो ये सब कुछ, ये सारे फीचर्स हैं इस बैच के। 1.5 आवर्स की लंबी क्लास होने वाली है और हफ्ते में छह दिन क्लास होगी, मतलब मंडे टू सैटरडे क्लास होगी और आपका टॉपिक टेस्ट भी होगा। सिमिलरली रीजनिंग का भी सौरभ सर का बैच है विच इज चैंपियंस 2.0 जो स्टार्ट हो चुका है, और दक्ष कमिंग सून है, अभी आया नहीं है, आने वाला है। बट मेरा आपसे सजेशन होगा कि आप इंडिविजुअल फाउंडेशन बैचेस में इन्वेस्ट ना करें, इससे ज्यादा अच्छा होगा अगर आप बैंक महापैक में इन्वेस्ट करें। तो जब आप बैंक महापैक में इन्वेस्ट करेंगे तो आप ये रेफरल कोड यूज करेंगे Y659, तो कुछ स्क्रीन आपकी इस तरीके की दिखेगी, और जब आप Y659 use करेंगे तो आपको जो है मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा। और हाँ, फिलहाल जो है बैंक महापैक में एक, यस ये रहा बैंक महापैक और बैंक महापैक प्लस और अड्डा का महापैक जो है, इन तीनों में डिफरेंस क्या है ये आपको बता देते हैं अंत में, ठीक है। सबसे पहले बैंक महापैक जो है this is only for your banking and insurance exam. जितने एग्जाम्स यहाँ पे बताए गए ये उन एग्जाम्स के लिए है।
और अगर आप बैंक महापैक प्लस में जाते हैं तो यहाँ पे जैसे आईबीपीएस एसओ होता है, स्पेशलिस्ट ऑफिसर का एग्जाम है, या फिर अगर मान लो RBI grade B, SEBI, NABARD, ये सारे आईएफएससीए, तो ये सारे जो रेगुलेटरी बॉडीज के एग्जाम होते हैं वो यहाँ पे कंडक्ट कवर करवाए जाते हैं। और अगर आप मान लो आप सिर्फ बैंकिंग और इंश्योरेंस नहीं, आप थोड़ा इसको और ज़्यादा एक्सप्लोर करना चाहते हैं कि आप समझ रहे हैं कि एसएससी और रेलवे की भी तैयारी कर ली जाए साथ में, तब ये है अड्डा का महापैक। मेरा आपसे सजेशन होगा, अगर आप स्पेशलिस्ट ऑफिसर या यहाँ पे कहीं पे इंटरेस्टेड हैं तो यहाँ रजिस्टर करेंगे, और अगर नहीं है तो सिर्फ बैंक महापैक में रजिस्टर करेंगे। रेफरल कोड आपको बता दिया गया है। अगर आपको इस सेशन की पीडीएफ चाहिए तो आप जो है टेलीग्राम ग्रुप में देख सकते हैं या फिर कम्युनिटी में भी देख सकते हैं। बाकी आप सभी से मुलाकात होती रहेगी इसी चैनल पे हर दिन शाम छह बजे। Bye and take care.